नमश्कार, Competition Community के Comprehensive Current Affairs Program में मैं पुख्राच करता हूँ इपर फिर से आप सभी का स्वागत पिछला जो वीडियो था उसमें हमने 5 मई तक के Current Affairs को देख लिया था इस वीडियो में हम 6 मई से लेके 12 मई तक के Current Affairs को देख लेंगे इनका अनलिसिस कर लेंगे, Pre के Point of View से और Mains के Point of View से भी चलिए, अब आप लोग सोचोगे कि ये खाली स्लाइड कहां से आया तो जिन लोगों ने मेरे साथ तैयारी की थी किसकी 36 गड़ में जब हम CGPSE का Crash Course कर रहे थे उस समय तो वो समझ जाते थे कि जैसे ये खाली स्लाइड आया है, तो क्या आएगा एक साहितकार, ठीक है, तो basically मैंने ये सोचा कि साहितकार वाला section है कुछ comments भी आ रहे थे इसके उपर, और साहितकार वाला जो section है उसको एक साथ पढ़ने बड़ी समस्या होती है तो धीरे धीरे अगर कोई एक एक वीडियो में एक एक दो दो बताते जाए तो काफी कुछ students को help मिल जाती है तो मैंने सोचा कि क्यू ना अपने current affairs के वीडियो में क्या करूँगा तो एक साहितकार जो है उसको include कर लूँ तो एक साहितकार ऐसा करते करते साल भर के current affairs में हम 40-50 साहितकार जो है उसको easily cover कर लेंगे तो काफी मदद जो है आप लोग को हो जाएगी तो बिना time को waste करें start करते हैं सबसे पहले साहितकार जो है आज के उनके लिए एक शब्द याद रखें अनसुया तो ध्यान रखना अनसुया नाम की एक महिला है अनसुया नाम की क्या है एक महिला लेडी जो ना दो भाशा मबात कर सकती है एक भाशा क्या है तो एक भाशा है 36 गड़ी कौनसी भाशा है चत्तिस गड़ी और दूसरी भाषा क्या है पता है हिंदी तो अनुसुया नाम की महिला है चत्तिस गड़ी बोलेती है हिंदी भी बोले लेती है चलिए अब ये एक अधूरी सी पहली है इसको पुरा करते हैं हमारी जो साहितिकार है उनका नाम क्या है तो डॉक्टर अनुसु या अगरवाल अब हिंदी में नहीं पहले चत्तिस गड़ी बदाता हूं चत्तिस गड़ी में इनकी कौन-कौन सी रचनाएं तो दो रचनाएं पहली है चत्तिस गड़ के ब्रत तिहार अव कथा कहीनी चत्तिस गड़ के ब्रत तिहार अव कथा कहीनी दूसरी इनकी रचना है चत्तिस गड़ी लोकोक्तियां और और ने लिख दिया मैं भी न देखो जन जीवन चत्तिस गड़ी लोकोक्तियां और जन जीवन चत्तिस गड़ी की इनकी रचना है अब हिंदी की रचना है पहली है कहावतों की कहानिया और दूसरी रचना है इनकी वसीयत क्लियर है तो कैसे देखे थे एक बार रिवाइस कर लेते हैं देखोगा सबे जहन कई से देखे रहें इनतेला तो क्या देखे थे अनुसुया नाम की एक महिला है एक लेडी है जो 36 गडिम भी बात कर सकती है तो अनुसुया से डॉक्टर अनुसुया अग्रवाल इनका पूरा नाम बन गए साहित्यकार 36 गडि में दो रचनाए 36 गडि से ही शब्द से याद रखना एक चतिस गड़ से और एक चतिस गड़ी शब्द से है तो चतिस गड़ के ब्रत तिहार अव कथा कहीं नहीं और है क्या चतिस गड़ी लोकोक्तियां और जन जीवन हिंदी में दो रचनाएं है कहावतों की कहानिया और क्या है दूसरी वसीयत तो तीन तो आसानी से याद रख सकते हो, देखो, 36 गड़ और 36 गड़ी शब्द से ही है, ठीक है, दो के लिए आपको थोड़ा सा महनत करना पड़ेगा, तो तरीका बता दिया हूँ, खुद से कर लेना, चलो, आगे बढ़ जाते हैं, क्या करते हैं, तो लास्ट जो वीडियो में हत खोज, ध्यान में आना चाहिए, आप लोग को, नेक्स्ट क्वेशिन को देखते हैं, नेक्स्ट क्वेशिन क्या है, मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत कप की गई थी, इंटरनाशनल लेबल डे, एक माई 2022, ठीक, अगला, वर्ल्ल चांपिंशिप में पदक जो योजना है, उसके लिए टोल फ्री नंबर क्या है, 14545, लास्ट वीडियो कर देखे हो, असानी से यात होगा, चलिए, अगला क्वेशन, श्रमिक सियान सहायता योजना के तहत कितनी सहायता राशी, 10,001 मुष्ट दी जाती थी, 10,001 मुष्ट, और फाइनली, लास्ट क B, KT, याद आया, या A, B, T, के करके भी याद रख सकते हो, आमाडान, आडावाल, B से भाठागाओ, K से कोट तरह, और T से टंकी मरोदा, आपको कोड याद आ गया होगा, सभी आना चाहिए, इसमें सही आंसर जो की दिया है, option number D में, done, तो ये थे क्या, तो एक साहितकार और कुछ questions, अब आज आते हैं आज के topics पर, सबसे पहले, काफी important news है ये, तो निजात, एक ऐसा अभियान है, निजात अभियान, जिसको smart policing की श्रिष्ट श्रेनी में शामिल किया गया है, अब नाम से समझो यार, निजात का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ से निजात पान है तिला, तो ड्रग्स है, नार्कोटिक्स, और नशे का अवैध जो कारोबार होता है, इसके खिलाफ ना सिर्फ क्या की गई, कारवाही, और लोगों में क्या किया गया है, तो जागरूपता अभियान, अब अगला प्रशन आएगा कि ये कहा किया गया है, तो इस अभियान सिंग जी, इन्हों नहीं इस निजात कारिक्रम को, या निजात अभियान को स्टार्ट किया, जिसके अंतरगत क्या किया गया, ड्रग्स है, नार्कोटिक्स है, नशे का जो अवैध कारोबार चल रहा है, उसके खिलाफ ना सिर्फ वहाँ पर कारवाही की गई, बलकि लोगो रहना है, clear है ये, तो इस अभियान का नाम है क्या, निजात अभियान, important है, आपको 30 words में सीधा पूछेगा, पेपर नबर 5 में, बोलेगा, निजात अभियान क्या है करके, clear है ये, अब सिंग जी का ट्रांसवर होके कहां आ गई है, राजनात गाउं, तो currently, राजनात गाउ में भी नोंने क्या किया, तो इस निजात अभियान को start किया, clear है ये, तो कोरिया में थे तब start किया, उसके बाद, राजनात गाउं ट्रांसवर होकर आए, वहाँ के SP बने, वहाँ पर भी start कर दिया, अब क्या है, हमारा जो केंदरी ग्रह मंत्राले है, Central Home Ministry है, इसमें ना एक agency है, इसकी जिसका नाम है क्या, पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो, इंग्लिश में बोलते हैं, Bureau of Police Research and Development, BPRND, Bureau of Police Research and Development, इस ब्यूरो ने, एक बुक छापी, किताब छापी, नाम क्या रखा, Smart Policing की उत्तमकार्य प्रणालिया, इंग्लिश में क्या था, इंग्लिश में था, Best Practices on Smart Policing, और इस बुक में क्या किया गया है, 36 गड़ में, ये जो अभियान चलाया जा रहा है, इस अभियान पर एक विस्तृत आलिक, या एक आर्टिकल लिखा गया है, आक्चुली इस बुक में किया क्या गया था, तो हमारे हाँ पर जितने States हैं, या जो अलग-अलग States हैं, और वहाँ पर जो पुलीस है और पुलीस संगठन है, उनके द्वारा अगर कोई innovative काम किया जा रहा है, या नवाचार किया जा रहा है, उसको इस बुक में क्या किया ग इडिक्शन, इंदी में या लिखते का हूं, नशा मुक्ति, ड्रग डी अडिक्शन का नशा मुक्ति का एक सेक्शन है, और इसी में चत्तिरगर पुलीस के द्वारा ये जो निजात अभियान चलाया जा रहा है, इसका क्या किया गया है, तो इस में हमने क्या क्या देखा, एक बार फिर से revise कर लेते हैं, सबसे पहले समझे हम लोग की निजात अभियान क्या होता है तो निजात अभियान हम समझे की जो drugs है, नार्कोटिक्स है, नशे का वैज जो कारोबार चल रहा है एक तो उसको करवाही करके बंद कराना, दूसरा लोगों को क्या करना, इसके खिलाब जागरुप करना यही है आपका क्या निजात, अभियान और इसका objective 36 गड़ में पहले कोरिया डिस्ट्रिक्ट में, उसके बाद राजनाद गाउन डिस्ट्रिक्ट में कोरिया में जब चालू हुआ तो वहाँ पे SP थे, IPS, संतोष सिंग जी उन्होंने ही इस प्रोग्राम को स्टार्ट किया था ट्रांसफरों के राजनाद गाउन, तो राजनाद गाउन में भी स्टार्ट कर दिया अब केंद्री ग्रिहम अंत्राले है, सेंट्रल होम मिनिस्ट्री है उसके एक एजिंसी है, क्या है भाईया, तो Bureau of Police Research and Development पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो, इसने क्या करी, एक बुक छापी बुक का नाम क्या लिखा, तो रखा Smart Policing की उत्तम कार्य प्रणालिया इंग्लिश में उने बताया था, Best Practices on Smart Policing इसमें क्या किया गया है, इसमें जो विभिन राज की पुलीस है और पुलिस संगठन है, पुलीस Organizations उनके द्वारा जितने भी नवाचार प्रयास, Innovative Approach उनके द्वारा जो भी लगाया जा रहा है उसमें से जो अच्छे कारिया है, उनको क्या किया गया, इस बुक में रखा गया और इसी बुक में Drug De-Addiction, नशामुक्ती वाली जो कैटिगरी है उसमें चत्तिगड की पुलिस द्वारा, खास कर कौन से डिस्ट्रिक की, कोरिया डिस्ट्रिक की जो ये जो निजात अभियान चलाया जा रहा था उस पर एक detailed article है, विस्तृत आलेक लिखा हुआ है चलिएगा, अब समझिए इसका utilization कैसे कर सकते हैं सबसे पहले प्री में पूछ सकता है कि निजात अभियान जो है चत्तिगड के किस जिले से start हुआ है, तो कोरिया डिस्ट्रिक्ट, पहला question अगला डिस्ट्रिक्ट पूछ सकता है कि किस बुक, तो बुक का नाम याद रखना है स्मार्ट पुलीसिंग की उत्तम कार्य प्रणा लिया, ये जो बुक है इस पर प्रकाशन किया गया है अगला पूछ सकता है कि प्रकाशन कौन करता है इसका तो Bureau of Police Research and Development पुलीस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो तो ये तीन questions जो है वो किस पर आ सकते हैं सीधा प्रीमिया आ सकते हैं मेंस में आपको पूछ सकता है निजात अभियान क्या है तो 30 words का एक questions इस पर एड़ी कर सकते हैं इवन आप चाहें तो ऐसे में अगर good governance से संबंधित या प्रशासन से संबंधित कोई भी ऐसे आता है तो उसमें example के तौर पर आप इस निजात अभियान का utilization कर सकते हैं I hope ये news जो है आपको अच्छे से clear हो गया होगा चलिए, next देखते है, next क्या है मुख्यमंत्री रेशम मिशन तो जब इस बार का budget मतलब 22-23 का budget जब प्रस्तुत कर रहे थे हमारे मुख्यमंत्री तो अपने budget speech में budget का जो भाशन था उनका उसमें उन्होंने इस मुख्यमंत्री रेशम मिशन के बारे में या इस मुख्यमंत्री रेशम मिशन की क्या की थी व्याख्या की थी ठीक है अब इस मिशन जो है उसका उद्देश अब्जेक्टिव क्या है तो क्या है हम कुछ पीछले वीडियो में देखे चुके हैं कि हमारा जो बस्तर संभाग है न वहाँ पर रैली ककून वही कोसा वाला उसका उत्पादन होता है लेकिन इसका सही मुल्य नहीं मिल पाता था तो इसके लिए इन्होंने क्या किया जो रैली ककून है उसको किस पे तो MSP नियुनतम समुर्थन मुल्य पर खरीदा जाएगा ऐसी घुशना की अब होगा क्या इसका संग्रहन करने के बाद इस रेशम मिशन के माध्यम से हमारे राज्य में ही इससे क्या उत्पादन किया जाएगा तो धागा थ्रेड का उत्पादन किया जाएगा साथ ही इसकी प्रोसेसिंग या प्रसंसकरण की विवस्था भी होगी और इन ही विवस्थाओं को विक्सित करने के लिए इस रेशम मिशन की शुरुवात की जा रही है या इस मिशन के अंतरगत इन सुविधाओं को विक्सित किया जाएगा तो अगर 30 words में पूछ दे मुख्यमंतरी रेशम मिशन क्या है तो बताईएगा बस्तर संभाग में रैली ककून जो है इसके संग्रहन ये नैचरल वाला था याद होगा आपको अच्छा आप लोग अगर मेरे वीडियो को फॉलो कर रहे हो तो आप लोग बताना दूसरे वाले एक नाम क्या था ठीक है मैं बताया हूँ अपने वीडियो में ध्यान रखना तो बस्तर संभाग में रैली ककून जो है उसका संग्रहन करना कलेक्शन और साथ ही में क्या करना राज जी में ही धागा उत्पादन करना और प्रसंस करन प्रोस्सिंग करना तो ये जो व्यवस्ता है इसको मुख्यमंतरी रेशम मिशिन के माध्यम से शुरू की जाएगी 36 कर में क्लियर है तो 30 words में एक answer ready हो गया ठीक भई अब basically क्या है न कि ये रैली ककून खरीदेगा कौन सरकार खरीदे रहे ठीक है कहाँ पर कैसे तो जगदल पुर जो विकास खंड है बसतर जिला समझ गया होगे यहाँ पर एक गाओ है ग्राम नानगूर यही चनाम है हो सकता है कि आपने अलग-अलग वीडियो में अलग-अलग सोसेस में कुछ दूसरा पढ़ा हो लेकिन budget speech मे जाग देखवें नानगूर लिखा होगा है clear है तो नानगूर जो ग्राम है ना उसमें एक ककून बैंक बनाया जाएगा clear अब लोग जाके क्या करेंगे तो ककून को वहाँ पर बेचेंगे ठीक इससे होगा क्या कि स्वह सहायता समू तो लगभग ऐसे ना 200 स्वह सहायता जुड़ी हैं तो इन स्वह सहायता समू के महिलाओं को सबसे पहले तो क्या मिल गया तो मिल गया ककून क्यों मिल गया तो अभी से धागा निर्मार कर सकेंगे मतलब raw material मिल गया समझ लो clear है साथ ही क्या किया जाएगा ये जो स्वह सहायता समू है ना इनको धागा बनाने के लिए प्रसिक्षन भी दिया जाएगा और क्या किया जाएगा मशीन उपकरण जो चाहिए उनकी सहायता भी दी जाएगी तो क्या किया गया इस मिशिन के माध्यम से ना सिर्फ क्कून का संग्रहन किया गया बलकि धागा उत्पादन और इसका जो प्रोसेसिंग है उसकी भी विवस्था की गई, कैसे तो खरीदे कैसे, तो खरीद लिए, जगदलपुर विकासखन में एक बैंक बना दिये, ककून बैंक, समझ मैं है, कौन से गाओं में, डानगूर, अब यहां से ककून खरीद लिए, अब ककून किसको मिल जाएगा, तो जो स्वा सहता समू है, लगभग दो सु है, जिस पे 4000 महिलाएं रोल्ड हैं, इनको raw material मिल गया, धागा बनाने के लिए साथ ही इनको क्या कर दिया गया, तो प्रसिक्षन दे दिया गया, और machine उपकरण, जो है, उसकी भी साहता कर दे गई, अब ऐसे में क्या होगा, यह जो महिलाएं हैं, यह रेशम उत्पादन कर सकेंगी, और उत्पादन करने से, लगभग महीने में, 6 से 7 हजार रुपए, एक्स्ट्रा, यह income जो है, अर्जित कर सकेंगी, I hope यह पूरा का पूरा डीटेल आपको clear हो गया, clear है pre-point view से question देखे, तो पूछेगा, ककून बैंक कहाँ पर स्थापित किया गया है important question है, एक ठीक, नानगूर याद रखना second, आपको सीधा पूछ सकता है, रेशन mission को, रेशन, जो mission है उसको समझाईए, तो बताईएगा, इस mission के माध्यम से, बस्तर संभाग में, rally ककून का संग्रहन कर राज में ही, धागा उत्पादन, एवं प्रसंसकरण की विवस्था की जा रही है या इसके उद्देश से यह, जो mission है उसकी शुरुवात की जा रही है clear है, फिर आगया बता दीजेगा कि rally ककून crack करने के लिए, या खरीदने के लिए, जगदलपूर में ग्राम नानगूर में क्या किया गया है, तो ककून बैंक की स्थापना की गई है, ठीक है, फाइदा क्या होगा, तो फाइदा ये होगा, कि इससे जुड़े, जो स्वासाहता समू है उससे जुड़ी जो महिलाएं हैं उनकी मासिक आए में 6-7 रुपे की वृद्धी हो सकेगी मतलब आर्थिक रूप से देखेंगे तो यहाँ पर महिला शुशक्तिकरण भी हो रहा है, तो न सिर्फ ये 30 words का एक answer ready हो गया, बलकि अगर कोई ऐसे आ गया जिसमें women empowerment की बात हो रही है महिला शुशक्ति करणने तो आब बता सकते हैं सरकार की ऐसी बहुत सी योजनाएं हैं जिसमें आर्थिक रूप से क्या किया जा रहा है महिलाओं को शुशक्त किया जा रहा है एक्जांपल के तोर पे आप मुख्यमंत्री डेशम मिशन जो है उसको यूज कर पाएंगे इसके माध्यम से महिलाएं 6-7 जार रूप एक्स्ट्रा महिने में कमा सकती हैं आर्थिक रूप से अपने और अपने परिवार का बहतरी कर सकती है या परिवार के लिए अच्छा काम कर सकती है ठीक है? चलो रूपन नेक्स देख लेते हैं अब नेक्स क्या है? व्रिक्षा रोपन को बढ़ावा देने के लिए चतिद गड़ शासन किया कनूठी पहले है कृष्ण कुंच ध्यान अपना कृष्ण कुंच जो है न सरकार भी ये एक ऐसी स्कीम लेकिया रही है जिसके अंतरगत क्या किया जाएगा? सभी नगरी निकाए चतिद गड़ में जितने भी नगरी निकाए है, सबसे पहले वहाँ पर नियूनतम एक एकड़ की शास की भूमी छिन्धांकित की जाएगी जो कम सकम एक एकड़ हो ठीक है, जिसका अबंटन किसके द्वारा किया जाएगा तो वनवेभाग के द्वारा किया जाएगा अब इस एक एकड़ भूमी को कहा जाएगा क्या क्रिश्न कुंज, क्या कहा जाएगा इस भूमी को क्रिश्न कुंज कहा जाएगा, और इस क्रिश्न कुंज में क्या किया जाएगा, तो बर्गत, पीपल, नीम, कदम, ऐसे बहुत से सांस्कृतिक महत्व के व्रिक्षें, उन क्रिश्न जनमाष्टमी कब मनाते हैं तो आपको पता है भाद्रपद भादुमास में जो क्रिश्न पक्षोता है उसके अश्टमी क्रिश्ञ जनमाष्टमी जो है उसको मनाया जाता है कृष्ण जन्माष्टमी के दिन से ही यह जो कृष्ण कुंज है यहाँ पर पौधो का रोपन क्या किया जाएगा स्टार्ट किया जाएगा अब इस न्यूज को थोड़ा डीटिल में आप समझो ना तो इसके दो महत्व हैं पहला महत्व जो है वो तो परियावरण से संबंदे था एंवार्मेंट से भी खास कर शहरी इलाकों में विकास के लिए जगा की जरूरत होती है तो हमें पेडों को काटना पड़ता है जिसे जगा बनती है ठीक है भई दूसरा जो इसका अंगल है न वो हमारे कल्चर या हमारी संस्कृती पर पॉइंट ओट करती है अब शहरी छेत्रों में कोई व्यक्ती रह रहा है विकास के नाम पर पेड़ कट गए उसने कभी बरगत का पेड़ देखा ही नहीं कभी पीपल का पेड़ देखा ही नहीं तो जब देखा ही नहीं तो ये जो पेड़ हैं इनकी हमारी संस्कृती से या हमारा जो कल्चर है उससे क्या इन पेड़ों का रिलेशन है कैसे हम पीपल की पूजा करते हैं कभी वह समझ ही नहीं पाएगा क्लियर है तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा वह हमारी संस्कृती से वह वक्ति दूर हो जाएगा उसे पता ही नहीं चलेगा कि हमारी संस्कृती में ऐसे पेड़ों का क्या महत्वर था क्लियर है तो ध्यान रखेंगे ये जो क्रिश्न कुंज है क्रिश्न कुंज के दो महत्व हैं एक तो परियावरण के दृष्टी कौन से कि भी पेड़ लगाओगे सिधास बात है अच्छी बात है एंवार्मेंट में सुधार होगा ठीक है ऑक्सिजन की मात्रा जो है बढ़ेगी कार्बन डियोकसाइड की मात्रा क्या होगी थोड़ी सकम हो जाएगी बढ़िया बात है ज सांस्कृतिक महत्व वाले बहुत से ऐसे पेड़ हैं जो कड़ जाने के बाद लोगों पता ही नहीं चलेगा आने वाली जनरेशन स्कून के बारें पता ही नहीं चलेगा उन सब के बारें भी अब लोग जाकर क्रश्नकून में देखेंगे बरगत का पेड़ है पीपल का पे के नीचे दिया जलायल पड़ थे तब उसको पता चलेगा कि सांस्कृतिक महत्व पीपल के पेड़ का क्या है करके ठीक है आसनी वार है साम को जलाल हो तूंवन दिया हूँ असी लेक्सन हो जल्दी क्लियर ठीक है भई मेंस में आपको पूछ सकता है भई यह जो कृष्ण कु योजना क्या है सरकार की तो बताईएगा इसके माध्यम से नगरी निकायों में कम सकम एक एकड़ की जो भूमी है उसमें जो सांस्कृतिक रूप से इंपोर्टेंट पेड़ है बर्गरत, पीपल, नीम, कदम इनका रोपन किया जाएगा जिससे ना सिर्फ परियावरण सही ओगा यह इसमें सुधार होगा अच्छा होगा बलकि हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर है उसे भी क्या किया जा सकेगा चलो नेक्स देख लेते हैं अब नेक्स क्या है ट्राइबल म्यूजियम है तो नवीनतम ट्राइबल म्यूजियम कहां बन रहा है तो नवाराइपूर में बन रहा है ठीक है रभई अब नवारायपूर में कहा तो ट्राइबल रिसर्च एंड ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट है यहीं पर क्या किया जाएगा तो एक आदिवासी संग्राल है या ट्राइबल म्यूजियम बनाया जाएगा अब खुद ही समझ जाओ ट्राइबल म्यूज जो जनजातियां है ठीक है उनका रहन सहन है पहनावा आभूशन वाध्ययंत्र है ऐसी अनेक सारी चीज़े हैं जो उनके लिए स्पेसिफिक है मतलब वही जनजातिया इस्तेमाल करती है उन सभी को क्या किया जा सकेगा प्रदर्शित किया जा सकेगा इस संग्राहाल है या म जनजातियों से संबंधित अनेक प्रकार की चीजों को क्या किया जाएगा तो प्रदरश्णी पर रखा जाएगा अब अगर डीटेल्ड इसका नियूस पढ़ोगे तो उसमें इस्तेमाल किया जाता है 36 गड़ में रहने वाली विशेश पिछडी जनजातियां और अन जनजात में तो मैं आपको समझाता हूँ कि विशेश पिछडी जनजाति क्या होती है तो विशेश पिछडी जनजातियां ऐसी जनजातियां होती है जिन में जो पॉपुलेशन है या पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट है जनसंख्या या जनसंख्या जिस दर से व्रिद्धी कर रहे ह ये क्या हो बहुत कम हो, ठीक है, economically या आर्थिक रूप से ये जनजातियां कैसी हो, तो बहुत ज़ादा कमजोर हो, इन में क्या हो, जो सिक्षा का स्तर हो, वो क्या हो बहुत निम्न हो, तो ऐसी जन जातियां जिनकी जन संख्या कम हो रही है या व्रिद्धी दर जो है वो एकदम कम है आर्थिक रूप से कमजोर है बहुत कम सिक्षित है या लिटरसी बहुत कम है इसके अलावा कैसी तकनीकों का इस्तिमाल करते हैं तो क्रिशी पूर्व की क्रिशी पूर्व की मतलब Pre-Egricultural Techniques मतलब क्रिशी के पूर्व इंसान क्या करता था तो खाद्य संघ्रहन करता था ठीक है खाद्य संघ्रहन मतलब क्या food gathering और क्या करता था तो छोटे मोटे पत्थरों को स्टोन्स को वजारों के तौर पर इस्तिमाल किया करता था तो जनजातिया ऐसी तकनीकों का इस्तिमाल करें पढ़ी लिखी ना हो आर्थिक रूप से कमजोर हो साथ में क्या हो तो जनसंख्या भी बहुत कम हो या घट रही हो इन सभी जनजातियों को घोशित किया जाता है क्या विशेश पिछडी जनजाती चत्तिस गण में साथ विशेश पिछडी जनजातिया हैं पाच को केंदर सरकार ने सेंटरल गवर्मिन ने घोशित किया है दो को राज्य सरकार ने या स्टेट गवर्मिन ने घोशित किया है नाम देख लेते हैं भई पहले देखते हैं क्या कि इंदर सरकार वाली पाँच तो इसको न एक फिगर से याद रखना एक बढ़िया आदमी है यह आदमी क्या कर रहा है तो अपने कमर में एक बैग लटकाए है तो यह आदमी क्या किया है अपने कमर में बैग लटका के जा रहा है कहां जा रहा है पता है तो यह जा रहा है अबूज माड की जो पहाड़ी है उसकी ओर अबूज माड पहाड़ी की ओर जा रहा है देखो भई कमर से याद रखना कमार बैग से याद रखना बैगा तो कमार बैगा दूसरा क्या है अबूज माड तो याद रखना अबूज माडिया जन जाती फिर पहाडी से याद रखना पहाडी कोरवा और ओर से याद रखना बिर सब्सक्राइब तो कौन सी पांच जन जातीया है केंदर सरकार के द्वारा घोशित कमर से कमार, बैक से बैगा अबुजमार से अबुजमाडिया पहाडी से पहाडी कोरवा और से बिरहोर दो राज्य सरकार वाली कौन कौन सी है तो एक है पंडो दूसरी क्या है भूजिया अब एक चीज मैं आपको बताओ CGPSC सबसे प्री जन्जाती कौन सी है प्री जन्जाती भूजिया जन्जाती भूजिया जन्जाती जो है न इन लोग में जो इनका केचिन होता है रंधनी खोली ठीक है खाना बनाने जगा जी वो एक ठो सेपरेट होता है गर और वो लाल रंग का पोता गया होता है उसको क्या बोलते हैं लाल बंगला बार बार पूछता है लाल बंगला किस जन्जाती से दियान रखना लाल बंगला भूजिया भूला जहुद के से याद रखना बताओ भूजना है कतका लाल हो अतले सवन में आया, तो भूंजिया, लाल बंगला, चलो next, गाता पकना प्रथा, तो अबूज मारिया जंजाती में विशेश रूप से यह एक important प्रथा है, जिसको बोलते हैं क्या गाता पकना या गायता पकना, पकना मतलब पत्थर याद रख लो, अब बेसिकली होता क्या है, साम जंजाती में क्या होता है ना, अगर व्यक्ति की हो जा है मृत्यू, ठीक है, तो लगभग मृत्यू के 20 वर्षों के बाद क्या किया जाता है, तो इसकी स्मृती में, एक गाता पत्थर या गायता पत्थर जो है, उसको स्थापत किया जाता है, एक स्मृतीistas Western के तार पर, remembrance क के लिए एक sign के तौर पर क्या किया जाता है एक stone या एक पत्थर को स्थापित किया जाता है सुने चोग इंगलिश में death pillars बोलते हैं clear है यह तो basically जंजातियों का यह मानना है कि शरीर तो नश्वर है तो शरीर क्या हो जाएगा गायब लेकिन उसके याद के तौर पर क्या रहे गोंडी में गोंडी भासर में इसको क्या कहते हैं तो उरसाना या पत्थर रखना कहा जाता है पूरा कहते हैं इसे क्या कहते हैं कल उरसाना पत्थर रखना कहा जाता है समाने रूप से इस कायूजन 20 वर्षों में एक बार किया जाता है कुछ-कुछ जंजातिया इसको 30-50 ऐसे वर्षों में भी करती हैं, ठीक है, इंपोर्टेंस अगर आप देखोगे, तो आपको प्रीम पूछेगा भई, गाता प्रखना जो प्रथा है, यह किस जन जाती संबंधित है, तो अबूज मारिया जन जाती, मेंस में इस प्रथा के बारे में लिखने के लिए आ जाएग गाता पत्थर और इसे एक जगा पड़ गाड दिया जाता है, यही है आपका गाता पकना या गायता पकना, ठीक है, मृत्यू से संबंधित एक इंपोर्टेंट गीत भी है, आपको पता है न, क्या बुलते हैं अज गीत को, तो नाम है घोटुल पाटा, अब यह जो गीत है इसको कौन गाता है तो, मृडिया जन्याती के लोग, खासकर इस घोटुल पाटा गीत को गाते हैं, बृत्यू के सर्में, और इस गीत के माध्यम से राजा जोलोंग साय जो है, राजा जोलोंग साय, इनकी कथा को सुनाया जाता है, ठीक है, चलो तो यह था क्या, गाता पक देश हो भारत नहीं है बोल रहे हैं으 तो हमारी देश है भारत उसमें रेलवे क्या कर रही है तो उनकी जो खाली भूमी है रेलवे की उसमें ऑब बड़े बड़े solar power plants लगा रही है इससे होगा क्या तो रेलवे जो है वह खुद ही बिदा कर सकेगी और बिजली पैदा करने के लिए यह सेल्फ सफिशेंट हो सकेगी उसी क्रम में क्या करी है तो जो चरोदा है हमारा दुर्ग जिले का पता छराइपूर के पास यहाँ पर रेलवे ने देश का सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट स्थापित किया है यहाँ से 50 मेगावार्ट बिजली डेली उत्पादन किया जा सकेगा यह प्लांट लगभग 95% कंप्लीट हो चुका है लेकिन अभी 100% कंप्लीट नहीं हुआ है जून के अंद तक हो जाएगा अब यहाँ से बिजली जो बनेगी उसका इस्तिमाल किस से किया जा सकता है तो जो रेल्वे प्लाटफॉर्म से उस पर बिजली सप्लाई की जा सकती है ट्रेंज को चलाया जा सकता है अच्छा आपको पता है 36 गड़ का है पावर सर्पलेस वाला राज्य है मतलब यहाँ पर हमारे यहाँ पावर उत्पादन बहुत जादा है बिजली का उत्पादन जादा है तो हम रेल्वे को लगभग 4 रुपए प्रती यूनिट के हिसाब से बिजली बेचते है कुछ अन्यराज हैं जैसे कि UP है करनाटक है यह रेल्वे को 8 रुपए प्रती यूनिट के हिसाब से क्या करते हैं बिजली बेचते हैं तो रेल्वे जब UP और करनाटक से बिजली खरीती है तो रेल्वे को महंगा पड़ता है तो रेल्वे यह सोच रही है कि ऐसे ही प्लांट्स को लगा कर यह हो सकता है कि इसी प्लांट से ट्रांस्मिशन लाइन्स के माध्यम से UP और करनाटक में भी क्या किया जा सके तो रेल्वे के लिए ही बिजली को भेजा जा सके ताकि वहाँ पर बिजली क्या हो रेल्वे को सस्ती पड़े है तो उत्तर प्रदेश हो गया करनाटक ऐसे राज्जियों में भी ऐसे सोलर प्लांट से प्जली भेज़ी बेजी जा सकेगी रेल्वे прекрас यह एत्षिए लिए ही उसके अलाव रेल्वे क्तिया कर सकता है यहां पर भी प्लाट không काम में और ट्रेन को चलाने के लिए इस्तेमाल कर सकता है बहराल जो भी करना है रेलवे बोर्ड जो है उसको फाइनली डिसाइड करेगा कि इस जो बिजली है उसका उत्पादन हुआ है उसको इस्तेमाल कैसे करना है कंद्यूजन नहीं होना चाहिए जो मैं आपको यहां पर दो एक्जामपल बताया हूं वहां पर बिजली भेजेंगे ना तो रेलवेस के लिए भेजेंगे समझ में आया उन राज्ज को नहीं बेचेक 36 गड़ ठीक है यहां से रेलवे जो बिजली बना रही है उसको रेलवे ही भीजवाएगी इन दोनों राज्यों तक अपना ही का पहला मिलिट्स काफे तुराइगण में बन रहा है यह हो गया भीया प्री का अगला क्वेशन तो यह पहला मिलिट्स काफे कहां पर है तुराइगण में यहां कोदो कुटकी रागी ऐसे जो अन्य मिलिट्स हैं इन से बने हुए स्नाक्स हैं बिस्किट हैं और भी बेकरी आ मोदी जी ने हाल ही में क्या किया था डेन्मार्क की यात्रा की थी और यहाँ पर नौडिक देश जो है उनके जो गणमान ये नागरिक हैं उनसे मिले भी थे नौडिक देश मेरे को बता ना कमेंट करके कौन कौन आता है भी नौडिक देश में ठीक, अब यहाँ पर डेन्मार्क के जो क्राउन प्रिंस है, फ्रेडरिक, इनको इन्होंने क्या किया है, तो धोकरा शिल्प से बनी हुई एक नाव को भेट की है, तो 36 गड़ में जब आर्ट एंग कल्चर वाला सेक्शन पढ़ते हैं, तो उसमें आप धोकरा आर्ट या धोक से क्या की जाती है, कास्टिंग की जाती है, और इसी प्रकार बहुत सी उपयोगी वस्तूओं को बनाया जाता है, सजावती वस्तूओं को बनाया जाता है, क्लियर है ये, अब ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम भारत में लगभग 4000 से अधिक वर्षों से किया जा रहा है, क्ल महाविद्याले है, कहां पर है, पता है ये, कबीरधाम, अब इसका नाम करने किसके नाम पर होगा, तो पदमश्री, पूराराम निसाथ, आपको पता होगा, या पता होना चाहिए, पूराराम निसाथ जी जो है, ये पंडवानी से संबंधित थे, और कला के छेत्र में इन्हे वर्ष 2005 में क्या मिला था, तो पदमश्री, क्लियर है ये, तो बेसिकली हुआ क्या था, एक ऐसा प्रपोजल कि इस महाविद्याले का नाम जो है, पूराराम जी निशाथ के नाम पर होना चाहिए करके, ये राजिस सरकार को भेजा गया था, जिसको क्या किया गया है, मुख कर दिया गया है, सीधा पूच सकता है, कि माचिकी महाविद्याले कभीर धाम जो है, उसका नाम करण किसके नाम पर किया जा रहा है, नाम याद रखना है, पूराराम निशाथ, चलिए ठीक है, विविद में नेक्स्ट क्या है, गोल्डन आइलांड कोर्बा, तो आपको पत बांगो बांद का जो रेजर्वायर है, ठीक है, उसका जो जलाश है, वहाँ पर ना तीन ठो, छोटा-छोटा, क्या पढ़ता है, तो आईलेंड या, द्वीब, एक सत्रेंगा है, दूसरा बूका है, तीसरा क्या है, गोल्डन आइलेंड, क्लियर है यह, तो सत्रेंगा है, बूका है, और क्या है, गोल्डन आइलेंड है, तो यहाँ पर इनको गोल्डन आइलेंड सर्किट के तौर पर परियतन के लिए क्या किया जा रहा है, डेवलप किया जा रहा है, अब आपको क्वेशन कैसे कैसे पूछ सकता है, तो पहले पूछेगा, कि गोल्डन आइलेंड circuit जो है उसमें निम्न में से कौन-कौन शामिल है एक question हो गया फिर तीनों को उठा के पूछ सकता है कि ये किस जिले में है clear है ये ठीक है भई अब एक बार जो है हम लोग थोड़ा सा इनको map पर भी देख लेते हैं ठीक है थोड़ा सा आप लोग ध्यान से देखिएगा आपको समझ में आ जाएगा तो ना पहले ये जो हिस्सा मैं color change कर देता हूँ यार ready करता हूँ अच्छे समझ में आएगा ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं ना ये छत्य गड़का क्या है कोरबा जिला है clear है और ये जो कोरबा जिला है ना यहाँ पे इस प्रकार से ये हस्देव नदी जो है वो प्रवाहित होती है बीच का जो हिस्सा आप छोटा सा देख रहे हैं ना यही जलाशा है आपके हस्देव बांगो डाम का clear अब इसको अपन ठीक अब जलाशे जो है ना इस जलाशे में सबसे पहले आप देखेंगे ना तो आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पर golden island एक दूसरा ये जो सत्रेंगा लिखा है इसका थोड़ा उत्तर क्यों राओगे तो बिलकुल यहाँ पर आपको माप पर दिखेगा क्या यह देखिया सत्रेंगा क्लियर है यह तो एक हमने क्या देख लिया यह सत्रेंगा देख लिया ठीक चलोर भई दूसरा मैंने आपको यहाँ पर golden island भी दिखा दिया था तीसरा जो है न वो है क्या बुका यह रहा बुका ठीक है तो यह बुका है यहाँ पर golden island यहाँ कुंटे माप को इंगदम क्या दिखने वाला है तो सत्रेंगा दिखने वाला है यह सब कहा है तो सब का सब है आपका कूरबा district में ठीक है कूरबा district है और यह बांगो का जो रेजर्वायर बताया था न मैं बांगो का जो जलाशा है उसी में है ठीक तो मैप पर देख लिया है तो कूरबा में हस्दियो नदी पर जो बांगो डैम है उसके कैस्मेंड में सत्रेंगा बू का golden island और ऐसे छोटे मोटे लगभग 20 किलो मीटर के अंतरगत और भी कुछ चीजें या कुछ tourist destinations जो है वो है ठीक है इन सभी को क्या किया गया है golden island circuit जो है इसके अंतरगत develop किया जा रहा है ठीक है चलिए उसके बाद एक थोड़ा सा और कम important news है बड़ इसको देख लेते हैं तो सूरजपुर में क्या किया है तो आदिवासी समाज सम्मिलन में कौन शामिल हुए है तो पुपेश बगेल जी हुए है कुछ घोषना की गई है तो गोंड, उराओ, कवर और चेरवा समाज के समाजिक भवन के लिए 25-25 लाग की घोषना है साथ में बस्तर की तरह सरगुजा में भी जन जातियों के लिए क्या किया जाएगा तो देवालेओं का निर्माण गुडी का निर्माण किया जाएगा और इसके लिए क्या क्या दिया जाएगा तो 5-5 लाग रुपए की घोषना की गई सरकार निर्माण नहीं कराएगी निर्माण के लिए 5-5 लाग रुपए की घोषना की गई है चलिए फाइनली कंटेंट खतम किस पर आ जाते हैं सीधा क्वेशन पे पहला क्वेशन क्या है तो पहला मिलिट्स कैफे कहाँ पर खुला जा रहा है और आप्शन सब्सक्राइब की सामने है सेकेंड है चतिजगर्ड पुलिस का निजात अभियान निम्नी में से किस्से संबंदित है देखे ही है आर अपन भी नेक्स क्वेशन क्या है तो चत्तिर गड़ शासन की पहल कृष्ण कुंज निम्ने में से किस्से संबंदित है ये भी ठीक है अगला देखे क्या है हाल ही में मात्सिकी जो महाविद्याल है कबीर धाम का उसका नाम करण किसके नाम पर किया जाने खुष्णा की गई है नेक्स क्वेशन पुलिस का जो निजात अभियान है वो किस जिले में चलाया जा रहा है और फाइनली इसको ऐसा कर लिए किस जिले में शुरू हुआ है ठीक है कुई सेकंड में भी चालू हो चुका है इसलिए ऐसा करिएगा किस जिले में पहले शुरू हुआ है और उसके बा पात होगी मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए थांक्यू और टेक केर